आज एक ऐसी अदाकारा का जन्मदिन है जिनके फैंस सब हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम सबकी फेवरेट एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण का जन्मदिन है। अपनी एक्टिंग से सबका दिल जीत चुकी दीपिका ने अपना सफर फिल्म बिल्लू के साथ शुरू किया था, जिसमें उन्होंने एक गाने में शाहरुख खान के साथ डांस किया था। उसके बाद दीपिका ने ओम शांति ओम में लीड एक्ट्रेस के रूप में काम किया। फिल्म में उनकी एक्टिंग ने सबको उनका फैन बना दिया। अपने एक्टिंग करियर के साथ साथ दीपिका अपनी लव लाइफ के लिए भी सुर्खियों में रहती हैं। साल 2012 में आई फिल्म रामलीला में उन्होंने रणवीर सिंह के साथ काम किया, जिसके बाद दोनों की दोस्ती बढ़ गई और दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे। साल 2004 में दीपिका ने डिप्रेशन में होने के लक्षण देख लिए थे। दीपिका ने बताया कि वो समझ ही नहीं पा रही थी कि उनके साथ क्या हो रहा है। वो उदास और अकेला महसूस करने लगी थी। फिर अपनी फैमिली के सपोर्ट से और एक ऐसे इंसान का साथ पाकर जिससे वो शादी करने वाली थी, उसका साथ मिला और वो ठीक हो गई। साल 2018 में दीपिका ने अपने प्यार यानी रणवीर सिंह से शादी की और अपनी नई लाइफ की शुरुआत की। आज दीपिका रणवीर सिंह के साथ बेहद खुश हैं। दीपिका ने 2020 में एसिड अटैक पर बनी फिल्म छपाक में भी अपनी बेहतरीन एक्टिंग से सबका एक बार फिर दिल जीता। हाल ही में हुई रिलीज फिल्म 83 में भी उन्होंने रोल किया। इन दिनों दीपिका के पास एक प्रोजेक्ट है, फिल्म गहराइयाँ, जो इस साल रिलीज होगी। टीवी की टीम की तरफ से दीपिका को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। Navodaya Tv की स्पेशल डेस्क से श्रुति की रिपोर्ट।